Hello friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए chinese manchurian पकौड़े की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये जो पकौड़ा है बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और मज़ेदार लगता है। महाराष्ट्र के फेमस Street Food में से एक है ये chinese pakoda और बच्चों से लेके बड़े सभी इसे बहुत ही चाव से खाना पसंद करते हैं। और सबसे बड़ी बात, इस चाइनीज़ पकौड़े से हम मंचूरियन बना सकते हैं, Dry manchurian या फिर ग्रेवी वाली मंचूरियन। आपको जैसी मंचूरियन पसंद है आप बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। ये chinese pakoda बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और मज़ेदार बना है, आप खुद ही सुन लीजिए। आप सुन सकते हैं कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी पकौड़ा बना है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी chinese manchurian पकौड़ा बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। तो देर किस बात की फ्रेंड्स, चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। chinese manchurian pakoda बनाने के लिए मैंने यहाँ पे पत्ता गोभी को बहुत ही बढ़िया से धोकर बारीक कट कर लिया है। पत्ता गोभी को धोने के बाद मैंने इसे एक छन्नी में रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। अब इसमें डालने के लिए मैंने कुछ वेजिटेबल्स लिए हैं। यहाँ पे मैंने लिया है शिमला मिर्च। शिमला मिर्च को बहुत ही बारीक कट कर लिया है। इसके साथ ही हरा प्याज, इसको भी मैंने बारीक कट कर लिया है। हरा धनिया और गाजर, गाजर को भी मैंने बहुत ही बारीक कट कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो सारी चीज़ों को हम इसमें ऐड करेंगे। आप अपनी मनपसंद कोई सी भी वेजिटेबल इसमें ऐड कर सकते हैं। इसके साथ ही मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। एक बड़े चम्मच के करीब मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट लिया है। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च की मात्रा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। एक पिंच के करीब रेड फूड कलर। इसके साथ ही मैंने आधे छोटी चम्मच के करीब लाल मिर्ची पाउडर लिया है, काली मिर्च पाउडर और स्वाद के अनुसार नमक। फ्रेंड्स, मार्केट में जो chinese pakoda मिलता है वो सिर्फ पत्ता गोभी से ही बनता है, लेकिन हम इसमें वेजिटेबल्स ऐड करके इसे हेल्दी बनाएंगे। एक छोटे चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे hot and sweet tomato ketchup. इसके साथ ही एक छोटे चम्मच हम विनेगर इसमें ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसमें डालेंगे मैदा। तो मैदा हम चार छोटे चम्मच के करीब इसमें ऐड कर रहे हैं और दो बड़े चम्मच के करीब हम इसमें डालेंगे कॉर्नफ्लावर। तो इतनी सारी चीज़ें डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसमें हमें बिल्कुल भी अभी पानी नहीं डालना है क्योंकि पत्ता गोभी में ऑलरेडी बहुत सारा पानी होता है। तो इसे हम अच्छे से पहले मिक्स करके चेक कर लेंगे कि कितना ज़्यादा इसमें से पानी निकल रहा है। उस हिसाब से हम इसमें कॉर्नफ्लावर और मैदा ऐड करेंगे। तो एक एक चम्मच हम इसमें मैदा और कॉर्नफ्लावर डाल देते हैं और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। तो एक चम्मच के करीब हम इसमें पानी डालेंगे क्योंकि थोड़ा सा मुझे ये ड्राई लग रहा है। तो इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से देखिए पत्ता गोभी में पानी की वजह से किस तरीके से ये बैटर बनकर तैयार हुआ है। तो ऐसा ही बैटर हमें चाहिए chinese pakoda बनाने के लिए। तो इसे हम 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट होने के लिए छोड़ देते हैं। 15 मिनट बाद हम चेक करेंगे तो ये देखिए हमारा जो बैटर है एकदम बढ़िया से तैयार हो गया है। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे मैंने तेल गर्म होने के लिए रख दिया था। गैस का फ्लेम हमें लो टू मीडियम पे रखना है। तो इस तरीके से हम पानी में हाथ को डिप करके पहले थोड़ा सा बैटर डाल के चेक कर लेंगे कि तेल कितना ज़्यादा गर्म है। तो आप देख सकते हैं पकौड़े बनाने के लिए एकदम परफेक्ट हमारा तेल गर्म है। तो इसे हम निकाल लेते हैं। पानी में हाथ डिप करने की वजह से बहुत ही आसानी से हमारे पकौड़े बन जाते हैं। तो इस तरीके से हम बैटर को लेंगे और छोटे बड़े जिस साइज़ में आपको पकौड़े बनाने हैं उस हिसाब से आप पकौड़े बना सकते हैं। मैं यहाँ पे मीडियम साइज़ के पकौड़े तल रही हूँ। तो इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा बैटर लेके हम तेल में डालेंगे। पकौड़े अच्छे से अंदर तक सिक जाएं, बहुत ही बढ़िया से क्रिस्पी हों, इसके लिए हमें गैस का फ्लेम मैनेज करना पड़ेगा। बीच-बीच में लो भी कर देना है, हाई भी करना है। इस तरीके से अच्छे से अंदर तक हमारे पकौड़े सिक जाएंगे। तो बीच-बीच में हमें इसे उलटते पलटते रहना है ताकि पकौड़े जो हैं चारों तरफ से बहुत ही बढ़िया से सिक जाएं। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, पकौड़े हमारे देखने में कितने ज़्यादा मज़ेदार लग रहे हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको याद दिला दूं, अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में। फ्रेंड्स, आपके एक लाइक से मेरा हौसला बढ़ता है और मैं कोशिश करती हूँ ऐसी यूनिक, मज़ेदार और हेल्दी रेसिपी आप लोग के लिए लेकर आऊँ। तो आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया से हमारे चाइनीज़ पकौड़े फ्राई हो गए हैं। इसे हम इस तरीके से कुछ देर होल्ड करके निकालेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। तो आप देख सकते हैं मैंने सारे पकौड़े फ्राई करके निकाल लिए हैं। ये पकौड़े कितना ज़्यादा क्रिस्पी बने हैं आप खुद ही सुन लीजिए। तो इस तरीके से बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी मज़ेदार आप भी chinese manchurian pakoda बना सकते हैं और वो भी घर पे। तो आप बाहर से चाइनीज़ पकौड़े खाने की कोई ज़रूरत नहीं है फ्रेंड्स, आप बहुत ही आसानी से चाइनीज़ पकौड़े घर पे ही बना सकते हैं और बच्चों से लेके बड़े इसे बहुत ही चाव से खाना पसंद करेंगे, मेरी ये गारंटी है। और सबसे बड़ी बात, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी भी है क्योंकि इसमें ढेर सारे वेजिटेबल्स भी पड़े हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, ये कितना ज़्यादा क्रिस्पी और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो इस तरीके से ये देखिए, मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। तो आपने मेरी तरीके से chinese pakoda बनाया है या नहीं बनाया, मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आपको ये रेसिपी कितनी ज़्यादा पसंद आई या फिर नहीं आई, वो भी ज़रूर कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स। मैं इस पकौड़े को खाने जा रही हूँ शेजवान चटनी के साथ। ये चटनी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और मज़ेदार बनी है। फ्रेंड्स, अगर आप इसकी रेसिपी देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं। मैं रेसिपी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, वहां से आप विजिट कर सकते हैं। अगर आपको मोमोज़ की रेसिपी देखनी है वो भी आप मेरे चैनल पर विजिट कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो इस तरीके से मैंने बहुत ही आसानी से chinese manchurian pakoda बनाया है आप लोग के लिए। अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आए, यूज़फुल लगे तो प्लीज़ इसे एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और यहाँ तक अगर आप मेरी वीडियो देख लिए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और साइड में जो घंटी का आइकन है उसे दबा ज़रूर दीजिएगा ताकि मेरी सारी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल सके। तो उम्मीद करती हूँ फ्रेंड्स आपको ये चाइनीज़ मंचूरियन पकौड़े की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा पसंद आई होगी। तो फिर मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care friends.